नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है आज के इस नए वीडियो में। आज मैं इन दोनों वॉच में कंपैरिजन करने वाला हूं कि कौन सी वॉच आपको बेहतरीन मिलने वाली है और कौन सी वॉच बढ़िया है। यहाँ पे आप देखें तो दोनों वॉच आप देख सकते हो, इधर जो है ये है Fireboltt Ninja call Pro और इधर आप देखें तो BeatXP Marv Sense। दोनों में कौन सी बेहतर है, आपके लिए कौन सी बढ़िया हो सकती है, इस वीडियो के अंदर जो है ये आपको पता चलने वाला है। चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बॉक्स में देखें तो किस तरह से बॉक्स मिलते हैं। BeatXP Marv Sense इस तरह से आपको देखने को मिलेगी। यहाँ पे कुछ मेंशन की गई है, उसे आप ध्यान दें तो यहाँ पे आपको डिस्प्ले की साइज देखें तो 1.96 की लार्ज एचडी डिस्प्ले आपको मिल जाती है। 60 हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट आपको मिलती है, ब्लूटूथ कॉलिंग वगैरह आपको देखने को मिल जाती है। बॉक्स के पीछे देखें तो यहाँ पे आपको मिल जाता है एआई वॉइस असिस्टेंट, यहाँ पे 200 प्लस वॉच फेस मिल जाते हैं, इंस्टेंट नोटिफिकेशन मिल जाता है, हेल्थ मॉनिटरिंग सिस्टम मिल जाता है और यहाँ पे 100 प्लस स्पोर्ट मोड्स जो है वो देखने को मिल जाती हैं। ये जो वॉच है इसे आप कनेक्ट कर सकते हो BeatXP एक्टिव के साथ में, इसकी जो ऐप है। वहीं पे आप बात करें Fireboltt की तो Fireboltt निंजा की बॉक्स आपको इस तरह से लंबी देखने को मिलती है। यहाँ पर आप देखें तो डिस्प्ले की साइज जो है 1.69 की मिलती है, जो कि इससे छोटी है। यहाँ पे आपको BeatXP Marv Sense की यहाँ पे 1.96 की देखने को मिलेगी, यानी कि छोटी मिलती है। ये 69 वो 96। तो यहाँ पर भी आप ब्लूटूथ कॉलिंग वगैरह कर सकते हो। और यहाँ पे देखो तो यहाँ पे 100 प्लस स्पोर्ट मोड्स इस यहाँ पर भी मिल जाते हैं, इनबिल्ड गेम भी मिल जाते हैं, म्यूजिक कंट्रोल भी मिल जाता है, एआई वॉइस असिस्टेंट इसमें भी मिल जाती है। लेकिन एक चीज नहीं मिलती है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं, फुल टच डिस्प्ले आपको मिलती है, जबकि यहाँ पे आपको एचडी लार्ज डिस्प्ले जो है वो मिलती है। और यहाँ पे 60 हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट मिलती है, जो कि यहाँ पे कहीं पे मेंशन नहीं किया गया है, यानी कि इसमें इस तरह की कोई भी रिफ्रेश रेट वगैरह जो है वो आपको देखने को नहीं मिलते। पीछे भी आप देखें तो सारी चीजें लगभग मिल जाती है, हार्ट रेट वगैरह, स्मार्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाती है, I P sixty seven water resistance जो है वो आपको देखने को मिलता है। इसकी प्राइस की बात करें तो 17,999 जो है वो देख सकते हैं। ये भी I P sixty seven resistance की ही वॉच है। तो इस तरह से आप देख सकते हो। अब चलिए वॉच देखते हैं। तो वॉच यहाँ पे आप देख सकते हो, ये है BeatXP Marv Sense की वॉच, जिसकी डिस्प्ले आप देख सकते हो थोड़ी सी बड़ी देखने में भी लग रही। ये है Fireboltt call Ninja Pro, जो कि आप देख सकते हैं डिस्प्ले आपको छोटी सी देखने को मिलेगी। स्ट्रैप लगभग सेम आपको देखने को मिलती है, इसकी क्वालिटी भी लगभग सेम ही आपको मिलती है। स्ट्रैप का कलर भी सेम है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये दो तीन कलर में आती है, तो मैंने सेम मंगवाया है। यहाँ पे आप देखें तो ये फ्लैट है, ये थोड़ी सी राउंड जो है वो देखने को मिलती है। Fireboltt की ये वॉच जो है ये भी काफी स्मूथ काम करती है, इस ढंग से आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ पे विजिबिलिटी जो है वो थोड़ी सी इससे कम आपको देखने को मिलेगी। बाकी आप यहाँ पे देख सकते हो टच रिस्पॉन्स आपको काफी बेहतरीन देखने को मिलता है। Fireboltt की बात करें तो यहाँ पे कैलकुलेटर वगैरह भी आपको देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे आप देखें कैलकुलेटर, गेम सेटिंग, सारी चीजें जो है वो आपको मिलती है, फ्लैश लाइट भी आपको देखने को मिलती है। एक चीज यहाँ पे आपको खराब लगने वाली है वो अभी आप देख सकते हो कि जब आप कहीं पर भी जाते हो, जैसे कि कोई भी फंक्शन में जाते हो, ये होम पेज हो गया, उसके बाद आप होम पेज से कहीं जाते हो, मान के चलिए सेटिंग में हम गए, उसके बाद जो है यहाँ पे फोन सेटिंग में हम गए। अब यहाँ से अगर आप एक स्टेप पीछे जाओगे तो ये डायरेक्ट ही एक स्टेप छोड़ के डायरेक्ट होम पेज में आ जाती है। तो ये इसकी मुझे नेगेटिव लगी कि आप कहीं पर भी जाते हो तो ये तुरंत से होम पेज में आ जाती है, ये नहीं होना चाहिए था, एक स्टेज पीछे जाना चाहिए था, लेकिन ये पूरी जो है ये पीछे आ जाती है। बाकी म्यूजिक इसमें भी आप सुन सकते हो। इस तरह से कुछ इंटरफेस जो है वो आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे वेदर वगैरह सारी चीजें जो है वो आपको देखने को मिल जाती है, म्यूजिक वगैरह सारी चीजें जो है वो सुन सकते हो, कोई भी दिक्कत नहीं है। और Fireboltt ninja call pro की जो ऐप है ये है द फिट करके, जो कि काफी अच्छे ढंग से काम करती है। दोनों ही वॉच जो है अपने अपने ऐप में काफी अच्छे ढंग से कनेक्ट भी हो जाती है। एसएमएस भी दोनों की काफी अच्छे ढंग से आप पढ़ सकते हो। इसमें एसएमएस अभी नहीं है, लेकिन यहाँ पर आप देखो तो एसएमएस जो भी आता है वो काफी अच्छे ढंग से आप पढ़ सकते हो, कोई भी दिक्कत नहीं होती। म्यूजिक वगैरह जो है दोनों में आप सुन सकते हो, कॉल जो है वो भी कर सकते हो। एक चीज और है कि यहाँ पे आप अपने कॉन्टेक्ट को आसानी से ला सकते हो, कॉन्टेक्ट जितने भी आपके हैं सारे कॉन्टेक्ट आपके आ जाते हैं। दोनों में ही आप आसानी से कॉल वगैरह सारी चीजें कर सकते हो। यहाँ पे आप देखो तो देखिए यहाँ पे मैसेज आया हुआ है जो कि आप आसानी से पढ़ सकते हो। इसकी जो राइटिंग है, जो लिखावट है, जो लेटर है वो आसानी से आप पढ़ सकते हो। इसमें भी सेम वही कंडीशन है, इसमें भी आप आसानी से पढ़ सकते हो। एक चीज मुझे बहुत ही अच्छी लगी BeatXP Marv Sense की कि आप ये नोब जो है इससे आप आसानी से आप चीजों को स्लाइड कर सकते हो आगे पीछे, देखिए इस ढंग से, या फिर वॉच फेस वगैरह जो है उसको भी आप स्लाइड कर सकते हो यहाँ से इस ढंग से, देख लें, जो कि इसमें आपको ये वॉच में नहीं मिलती है। ये वॉच थोड़ी सी ओड मुझे लग रही है, जब भी वॉच फेस चेंज करना है तो यहाँ पर से दबा करके आप इस तरह से जो है वॉच फेस चेंज कर सकते हो। इसका वर्क सिर्फ एक ही है कि आप इसको पीछे आ सकते हो, यानी बैक आ सकते हो, जबकि इसमें फंक्शन थोड़ी ज़्यादा है। यानी कि आप देखें तो इसमें जो है बहुत ही ज़्यादा function BeatXP Marv Sense में दे रखी है, जो कि आपको काफ़ी अच्छी भी लगेगी, क्योंकि अभी आप किसी से बात कर रहे हो और आपको पसंद आया कि नहीं ये वॉच फेस मुझे नहीं चाहिए, तो आप तुरंत ही अपना वॉच फेस जो है वो चेंज कर सकते हो। पर इसमें थोड़ी सी आपको लेट लगती है। और इसमें क्या होता है कि जब भी आप सेटिंग में जाते हो या कहीं पर भी जाते हो तो एक ही स्टेप इसमें पीछे की ओर ये आता है। जैसे मैंने यहाँ पे आया और मीडिया पे आया, अब यहाँ से मैं अगर इसे पुश करूंगा तो एक ही स्टेज पीछे आएगी। इसमें क्या है कि आप एक स्टेज नहीं डायरेक्ट बाहर आ जाते हो, होम पेज में आ जाते हो। देखो मैं इसे ओपन किया, फिर इधर, उसके बाद ऐसे करते हो, जब भी आप पुश करते हो तो आप डायरेक्ट होम पेज में आ जाते हो। तो इसकी ये डिसएडवांटेज लगी मुझे। हालांकि इसकी प्राइस जो है अभी अमेज़न में 1050 में मैंने खरीदा है और इसकी प्राइस 999 है। प्राइस Fireboltt Ninja call pro की ही ज़्यादा है और BeatXP Marv Sense की प्राइस कम है। लेकिन ऑल ओवर वॉच अगर आप देखो तो बड़ी डिस्प्ले के साथ आईपी रेटिंग दोनों की 67 है। उसके बाद भी बड़ी डिस्प्ले और ज़्यादा फीचर्स के साथ आपको ये वॉच जो है वो कम में ही मिलती है और इस वॉच में आपको ज़्यादा प्राइस लगाने के बाद भी आपको कोई भी वैसे खास फीचर्स देखने को नहीं मिलते हैं। बाकी यहाँ पे आप देखो तो दोनों की टच रिस्पॉन्स जो है वो आपको लगभग सेम ही मिलने वाली है। टच रिस्पॉन्स में कोई भी दिक्कत जो है वो आपको देखने को नहीं मिलती है। और हार्ट रेट वगैरह या एस पी ओ टू जो आप चेक करते हो, ये दोनों की लगभग थोड़ी बहुत डिफरेंस होती है, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं। लेकिन हालांकि ये हार्ट रेट वगैरह दोनों के दोनों ही गलत ही बताते हैं, कभी भी आप इसके भरोसे ना रहना। और टच रिस्पॉन्स जो है मुझे तो सेम ही लगी, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है। बस एक मुझे इस वॉच में कमी लग रही है कि आपकी एक स्टेज पीछे ना आकर के ये पूरी जो है ये पीछे आ जाती है। बात कर लेते हैं बैटरी बैकअप की, तो दोनों की बैटरी बैकअप आप एक से दो दिन ही, दो दिन मैक्स आप इसे चला सकते हो। अगर आप हमेशा यूज करते हो तो दो दिन से ज़्यादा इसकी बैटरी बैकअप जो है वो नहीं मिलने वाली है आपको। जहां तक कि दो दिन से कम भी मिल सकती है अगर ज़्यादा आप इसे यूज करते हो। अगर म्यूजिक वगैरह आप वॉच से ही सुनते हो तो एक दिन में ही बैटरी डिस्चार्ज हो जाएगी। तो ये दोनों की कंडीशन है। बैटरी बैकअप में कोई भी दो दिन से ज़्यादा जो है अभी तक नहीं चल पाया है मेरे पास और ना ही चलेगा। तो अगर आप बैटरी की सोच रहे हो तो दोनों की लगभग सेम लाइफ है। लेकिन अगर यहाँ पे आप बेस्ट वॉच की सोच रहे हो तो मेरे हिसाब से BeatXP सेंस जो है बहुत ही बढ़िया मुझे लगी, क्योंकि ये इसमें फीचर्स ज़्यादा मिलते हैं, आपको बड़ी सी डिस्प्ले मिलती है और यहाँ पे वॉच फेस वगैरह तुरंत आप चेंज कर सकते हो। आप इससे पुश करके भी आप इसे चेंज कर सकते हो या फिर आप यहाँ पर से चेंज कर सकते हो। तो ये काफ़ी अच्छी लगी। बाकी दोनों अपने अपने ऐप में काफ़ी अच्छे ढंग से आपको कनेक्ट हो जाते हैं और दोनों ही अच्छे ढंग से काम भी करते हैं। इसमें आप सारे कॉन्टेक्ट को भी यहाँ पे आप ला सकते हो। जहाँ पे कॉन्टेक्ट होता है तो आप ऐप के जरिए जो है BeatXP सेंस में सारे आप कॉन्टेक्ट को ला सकते हो, कोई भी दिक्कत नहीं। जितने आपके मोबाइल में कॉन्टेक्ट है सभी यहाँ पे ट्रांसफर हो जाते हैं। इसमें भी आप हंड्रेड प्लस कॉन्टेक्ट को ला सकते हो, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो ये सारी चीजें जो है वो आपको देखने को मिलेगी। बाकी आप रियर के साइड से देखें तो Fireboltt Ninja call pro की इस तरह से कुछ फिनिश मिलती है, स्ट्रेप और इसके सेम जो है फिनिश देखने को मिलेगी। यहाँ पे इसकी Fireboltt निंजा की ब्रांडिंग जो है वो की गई है, मेड इन इंडिया, ये भी मेड इन इंडिया ही लिखती है, लेकिन यहाँ पे ब्लैक जो है बैक आपको देखने को मिलेगा। हालांकि दोनों के बैक जो है वो आपको पॉलीकार्बोनेट की ही देखने को मिलेगी और दोनों की ये बॉडी आप देखें तो ये आपको मेटल की ही देखने को मिलेगी इस ढंग से। बाकी स्पीकर आप इसका भी इधर देख सकते हो और इसकी स्पीकर भी आप यहाँ पे देख सकते हो। तो दोनों की स्पीकर जो है वो भी आपको देखने को मिल जाती है। बाकी सेंसर जो है वो भी काफी अच्छे ढंग से काम करते हैं। एक चीज मैंने यहाँ पे देखा कि इन दोनों में से फालतू के सेंसर जो हैं कोई भी शो नहीं करती है, जबकि एक वॉच है मार्व BeatXP Marv नियो जिसकी सेंसर जो है हमेशा जलती है, इन दोनों घड़ियों में ये समस्या देखने का आपको नहीं मिलेगी। तो इस ढंग से कुछ दोनों वॉच जो है वो आपको देखने को मिलती है। आप कमेंट करके जरूर बताएं कि कौन सी वॉच आपको अच्छी लगी। बाकी आप जब पहनते हो तो दोनों घड़ियां अपने अपने हिसाब से, अगर आपको बड़ी डायल पसंद है तो आप BeatXP सेंस ले सकते हो, छोटी डायल पसंद है तो आप इसे खरीद सकते हो। अगर आपको ज़्यादा घड़ी से मतलब नहीं है, ऐसे आपको एक शौकिया घड़ी पहननी है तो आप इसे भी खरीद सकते हो। थोड़ी बहुत फीचर्स आपको ज़्यादा चाहिए तो आप BeatXP Marv Sense को खरीद सकते हो, क्योंकि इसमें कुछ कुछ फीचर्स ऐसे हैं जो कि आपको इसमें नहीं मिलेंगे, जैसे कि वॉच फेस चेंज करना या फिर सेटिंग वगैरह में जब आप आते हो तो यहाँ पर आप आसानी से स्क्रॉल कर सकते हो। तो BeatXP सेंस जो है मेरे हिसाब से ज़्यादा बढ़िया है Fireboltt ninja call pro के मुकाबले। आपको कौन सी वॉच अच्छी लगी आप कमेंट में जरूर बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम।